अब मैं आपको सरोप्रथम इस जोतिरलेंग की कथा सुनाता हूँ इसे संसार वजनाद धाम के नाम से जानता है महादेव का सबसे महान भक्त रावन लंका धिपती महाविद्वार उसकी भक्ती से प्रसंद होकर महादेव ने उसे अपना सबसे महान भक्त भी माना जब तक तुमारे मन में मेरे प्रतीन स्वार्थ भक्ती बाव की इत्यमान रहे तो तब तक तुम मेरे परंभक्त बने रहोग मैं तुमें वर्दान देता हूँ नशन तब संसार में तुम मेरे सबसे मान बक्त के रूप में पसिद्ध होगे रावन की इच्छा थी कि महादे उसके साथ लंका चले और वही निवास करे ताकि वो अपना जीवन उनकी सेवा में समर्पित कर सके मेरी केवल एक मातर आवश्यक्ता है आपकी सेवा करना और वही मेरी एक मातर इच्छा भी है प्रभु जिसे आपको पूरा करना ही होगा महादेव ने कहा वो अवश्य जाएंगे मैंने तुम्हे वर्दान तो दिया है किंतु रावन तुम्हारे लिए उस वर्दान को सुक्ष्मता से समझना अनिवारे है तुम्हे वर्दान मागा कि मैं तुम्हारे साथ चल सको इसी विए मैंने तुम्हे वो लिंक दिया किंतु तुम उससे संतुष्ट नहीं थे क्योंकि तुम मुझे मेरे पूल स्वरू मूल स्वरू सत्य स्वरूत में बाना जाते हो उचे थे मैं अवश्य चलोगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग मैं वहीं स्थापित हो जाऊंगा महा शक्तिशाली रावन को इसमें कोई कठिनाई नहीं दिखी और उसने ये स्विकार कर लिया कैलाश में सभी चिंदित थे क्योंकि सबको विश्वास था कि रावन जैसा निष्ठावान और हटी भगत अपनी समस्षक्तियों के बल पे महा देव को लंका ले जाने में अवश्य सफल्पोगा ऐसे में गणेश ने अपनी माता को वचन दिया आपकी सिंता दूर करना मेरा कर्तव भी है और मैं आपको वचन देता हूं पिताजी को उस लंका में कभी स्थापित नहीं होने दूंगा श्री बैजू जी आप कितने दयालू है आप मेरे लिए जल लेकर आए और मैं आपका धन्यवाद भी नहीं कर पाया परन्तु मैं एक समस्च्या में गेर गया लगता है जल ग्रहण को चाधिक ही हो गया आपकी सहायता चाहिए यदि आप कुछ प्षण के लिए इस चिवलिंग को पकड़ ले तो लगूशंग का निवारण है तू हुआ मैं तू मास्तर में भी बहुत भाली है लगता है मैं तू म से कहा था रावन तुम मुझे जहां भी रख दोगे मैं वही स्थापत हो जाओगा आज से मेरा एक अंज सवे यहां वित्यमान रहेगा बेजू का रूप धारण कर गनेश ने इस थल पर रावन को रूका है आज से इस थल बेजनात के नाम से जाना जाएगा कल भूँ से